बच्चे देखिए, मैंने अभी तक आपको बताया नर्वस सिस्टम का टाइप्स, नर्वस सिस्टम के ब्रांचेस बताए मैंने आपको। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इनफैक्ट सभी बच्चे इधर देखिए, इधर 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 इधर। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इनफैक्ट नर्वस सिस्टम किस चीज का बना है। भाई बहुत बड़ा सिस्टम है यार नर्वस सिस्टम, आपके बॉडी को रेगुलेट करता है, आपके बॉडी के मोस्ट ऑफ the activity को रेगुलेट करता है, इससे कोई नहीं बच पाता है, सबको रेगुलेट करता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। तो आखिर ये किस चीज का बना है? तो बच्चे नर्वस सिस्टम एक स्पेशल टाइप ऑफ टिश्यू का बना है जिसका नाम है नर्वस Neural Tissue या नर्वस टिश्यू, एक ही बात। बच्चों कहते हैं कि नर्वस टिश्यू या Neural Tissue बड़ा स्पेशल टिश्यू है। हाँ बच्चे, नॉर्मल टिश्यू नहीं है, कहते हैं कि ये स्पेशल टिश्यू है। अब ये स्पेशल टिश्यू क्यों है, ये बात मैंने आपको पहले भी बताया है। Special tissue due to having property and that properties आपको पता है excitability, E X C I T I B I L I T Y, excitability and conductivity, sensitivity भी था। ये दो तीन प्रॉपर्टी की वजह से ये सेल बड़े स्पेशल है। मैं आपको बताऊं, ये प्रॉपर्टी और किसी के पास नहीं मिलती है। आप बोलोगे सर मसल्स के पास मिलती है, मसल्स के पास जो प्रॉपर्टी मिलती है ना, वो मसल की प्रॉपर्टी चुरा के रखा है, लेकिन ये प्रॉपर्टी नर्वस सिस्टम की है, Neural Tissue की है। हम वहां कहते भी हैं, हम वहां कहते भी हैं muscular tissue having some properties like neural tissue, लेकिन कभी ऐसा नहीं कहते हैं कि neural tissue having some property like muscular tissue. इस लाइन का मतलब समझे? इनफैक्ट ये एक्साइटेबिलिटी और कंडक्टिविटी प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी तो इनफैक्ट किसका है? Neural Tissue का है। और मैं आपको वहां पे भी बताऊंगा, मस्कुलर टिश्यू भी जो ये प्रॉपर्टी शो करता है Neural Tissue के मदद से करता है, समझ में आया? लेकिन Neural Tissue ये प्रॉपर्टी उसका अपना यूनिक प्रॉपर्टी है कि वो किसी भी स्टिमुलाई को एक्सेप्ट करे, then उसको आगे ट्रांसमिट भी करे, कंडक्ट भी करे, एक खास प्रॉपर्टी है। बच्चों मैं आपको बताऊं, Neural Tissue या नर्वस टिश्यू एक ही बात है, इसी से बना होता है पूरा नर्वस सिस्टम, किसी के अंदर भी, चाहे वो हाइड्रा के अंदर हो, चाहे वो, अ, कॉकरोच के अंदर हो, चाहे वो हमारे अंदर हो। आपको मैंने तीन अलग अलग लेवल पे एग्जांपल करके बताया। कारण क्या है भाई साहब, कारण क्या है? कारण ये है कि ये Neural Tissue अपने अंदर जो एक खास प्रॉपर्टी रख रहा है, एक्साइटेबिलिटी, कंडक्टिविटी, यही हमें इन्वायरमेंट के साथ स्टिमुलस रिसीव करके और उसको रेस्पॉन्ड करने में मदद दिलाता है। इसलिए Neural Tissue का ही बना हुआ है पूरा का पूरा नर्वस सिस्टम। अब हम सीधा सीधी बात करते हैं कि Neural Tissue कितने प्रकार के होते हैं। बच्चों मोटा मोटी तौर पे अगर मैं आपसे बात करूं तो Neural Tissue दो प्रकार के होते हैं। हाँ बच्चे, एक होता है न्यूरॉन्स, क्या होता है एक? न्यूरॉन्स, ओके, और एक होता है Neuroglia। क्या होता है?
Neuroglia. Neurons is also a neural tissue, nervous tissue, and neuroglia is also a nervous tissue. एक हो गया न्यूरॉन्स और एक हो गया Neuroglia, दोनों ही नर्वस टिश्यू है। हाँ, दोनों ही नर्वस टिश्यू है। अब हम बात करते हैं एक एक करके दोनों के प्रॉपर्टी के बारे में, ठीक है। अब देखिएगा ध्यान से, मैं यहाँ पे लाइन नहीं खींच रहा हूँ क्योंकि मैं एक सिंपल डायग्राम बनाऊँगा दोनों को मिक्स करके। देखिएगा मैं एक डायग्राम बनाने जा रहा हूँ, गौर कीजिएगा सभी लोग। मैं एक न्यूरॉन्स का डायग्राम बना रहा हूँ, ये देखिए, ये एक न्यूरॉन्स है, इसका डिटेल स्ट्रक्चर भी पढ़ेंगे आज हम, यही पढ़ना है आज हमें। ये देखिए एक न्यूरॉन्स है, देख पा रहे होंगे आप, एंड पे जाके ब्रांच हो जाता है, फिर जाके फूल जाता है लास्ट में, ठीक है। और ऐसे यहाँ से कई सारे ऐसे ऐसे ब्रांचेस निकले होते हैं, ओके, ऐसे ऐसे, और यहाँ पे न्यूक्लियस। अभी इसका डिटेल स्ट्रक्चर भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। ये एक सिंगल सेल है बच्चे, ये एक सिंगल सेल है, बड़ा सा सेल है न्यूरॉन। ऐसा एक और न्यूरॉन बनाता हूँ, चलिए, उससे थोड़ा छोटा है भाई, ये एक और न्यूरॉन है, ठीक है। अब मैं बता रहा हूँ न्यूरॉन न्यूरॉन के बीच में कुछ स्पेसिफिक टाइप के सेल होते हैं, गौर कीजिएगा यहाँ। ये सेल है, छोटा छोटा सा, बड़ा छोटा छोटा सा है, बहुत छोटा छोटा सेल है, ये सेल है, यस, ये सेल है, हाँ। और सेल बताऊँ, और बताऊँ, ये देखो, ये सेल है, ये सेल है भाई। और बताऊँ, और बताऊँ, ये लो, ये सेल है। अब सुनो, इसमें कौन किस टाइप का सेल है, आपको ये दिख रहा है, ये डायरेक्टली दिख रहा है क्या ये न्यूरॉन है, क्या ना, ये न्यूरॉन, ये वाला भी न्यूरॉन, इसमें ये ब्लू वाला, ये भी Neuroglia सेल है, इसमें एक ग्रीन वाला, सबके नाम भी बताऊँगा आगे, don't worry, ये सबके नाम बताऊँगा। ये ग्रीन वाला, ये भी Neuroglia सेल है, ये रेड वाला, ये भी Neuroglia सेल है। इसका मतलब यहाँ पे Neuroglia कई अलग-अलग टाइप के हैं, हाँ है भी, देख लो ना। और ये रहा न्यूरॉन्स। अब आप इसको देखकर पहले ये तो, ये तो मुझे बता दो कौन साइज में बड़े हैं और कौन साइज में छोटे हैं, ये तो देख के ही बता सकते हो यार, ये साइज में बड़े हैं, है कि नहीं है, और ये साइज में छोटे हैं न्यूरॉन्स का तुलना में, है कि नहीं है। चलो अब आप यहाँ डायग्राम देख के ही बताओ किसका नंबर ज्यादा है और किसका नंबर कम है। सुमन बताएगा किसका नंबर ज्यादा है किसका नंबर कम है।
सर न्यू बॉडी इसलिए
का नंबर ज़्यादा या कम?
ज़्यादा है।
और न्यूरॉन्स का नंबर कम है, क्योंकि साइज़ में बड़ा है इसलिए उसका नंबर कम है। ठीक है? अब मैं बता रहा हूँ, अब आप माइक बंद करो, अब मैं बता रहा हूँ आपको कुछ खास बात, सुनना। कहते हैं कि Neural Tissue के पास लिस्ट रीजनरेशन पावर होती है। क्या बोल रहा हूँ मैं? इसके पास लिस्ट रीजनरेशन पावर होती है, लिस्ट रीजनरेशन पावर होती है। देखिए दो वर्ड है, सुनेगा मेरी बात ध्यान से, दो वर्ड है, मैं आपको पहले ये वर्ड क्लियर करता हूं। एक वर्ड है रीजनरेशन, ठीक है, एक वर्ड है रीजनरेशन और एक वर्ड है रिफॉर्मेशन। इन दोनों वर्ड को पहले पकड़िएगा। रिफॉर्म, री का मतलब होता है अगेन, ठीक है, जन का मतलब होता है जनरेट होना, मतलब बन जाना। फॉर्मेशन का मतलब भी मीनिंग वही निकलता है। लेकिन जब हम बात करते हैं रिफॉर्मेशन, तब एक्सक्लूसिवली बात ये चल रही होती है कि एक सेल से दो सेल बन जाए सेल डिवीजन करके। समझ में आया? एक सेल से दो सेल बन जाए सेल डिवीजन करके। लेकिन जब हम बात करते हैं रीजनरेशन, तो रीजनरेशन में यह भी हो सकता है कि एक सेल से दो सेल बने, या फिर यह भी हो सकता है कि ये एक सेल थी, ठीक है, उसका ये पार्ट लॉस हो गया, ये पार्ट लॉस हो गया किसी भी कारण से, और उसने अपने इस पार्ट को दोबारा से बना लिया। This is also called regeneration. लेकिन इसको आप रिफॉर्मेशन नहीं कहते। जनरेट करना मतलब रिपेयर करना, मतलब आप समझ रहे हो ये वर्ड दोनों के लिए यूज हो सकता है, रिपेयरिंग के लिए भी, रिपेयरिंग के लिए भी और सेल डिवीजन के लिए भी। मगर ये वर्ड ज्यादातर यूज होता है सेल डिवीजन के लिए। ये बात कितनों को समझ में आ गई, दोनों वर्ड में क्या अंतर है, रीजनरेशन और रिफॉर्मेशन। रीजनरेशन मतलब सेल डिवीजन भी, भी हो सकता है और आ, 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 कोई पार्ट जो टूटा है वो ठीक हुआ है वो भी रीजनरेशन ही है। लेकिन रिफॉर्मेशन का मतलब हम लोग सीधा सीधी मतलब समझते हैं कि नया सेल बन रहा है, एक सेल से नया सेल, ठीक है। अब समझिएगा मैंने यहाँ क्या कहा, हैव लिस्ट रीजनरेशन पावर, मतलब रीजनरेशन पावर तो है लेकिन बहुत ही कम है, और उसका मैं कारण बता रहा हूं, due to absence of centriole, due to absence of centriole. Naveen बताएगा सेंट्रियोल का सेल के अंदर क्या फंक्शन होता है, सेंट्रियोल किस काम में मदद करता है, जल्दी बताइए। सेंट्रियोल नवीन,
Yes sir.
हाँ, किस काम में मदद करता है?
याद नहीं है।
वाह, गजब, बहुत अच्छा। रिभा, किस काम में मदद करता है?
सर सेल डिवीजन में।
अरे सीधा मतलब है सेल डिवीजन, याद नहीं है क्या? इतना वर्क पढ़ाए सेंट्रियोल का, पूरा सेल डिवीजन में सेंट्रियोल पेड़ बनाते रहे। सेंट्रियोल का काम है सेल डिवीजन में मदद करना। और इसका अगर डायरेक्ट रोल पूछे तो क्या रोल है? पोल बनाता है पोल, जहां से स्पिंडल फाइबर निकलता है और माइटोटिक क्रोमोसोम को सेपरेट करने में काम आता है। ये काम है इसका, सेंट्रियोल का। तो अगर सेंट्रियोल नहीं रहेगा तो बताइए क्या कभी सेल डिवीजन होगा? नहीं होगा। और सेल डिवीजन नहीं होगा तो बताइए सेल डिवीजन रीजनरेशन जब आप बात करते हैं तब भी सेल डिवीजन की बात करते हैं, ये नहीं है। तो अगर सेल डिवीजन नहीं है तो रीजनरेशन में एक चांस तो गया कि वो सेल डिवीजन से रीजनरेट हो, वो तो गया। और रिफॉर्मेशन तो खैर हो भी नहीं सकता है अगर सेंट्रियोल नहीं है। हाँ, रिपेयरिंग हो सकता है। एक सेल का अगर कोई पार्ट टूट गया, कुछ डैमेज हो गया, रिपेयरिंग हो सकता है, लेकिन एक सेल से नया सेल बने इतनी अवकाश न्यूरॉन्स की या फिर न्यूरोग्लियल सेल की नहीं है। रिपेयरिंग हो सकता है। अब सुनेगा मेरी बात, मैंने यहां पर कॉमनली बात की है नर्वस टिश्यू के बारे में। यहां पर मैंने कॉमनली बात किया है कि least regeneration power due to absence of centriole. अब मैं स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं न्यूरॉन्स और न्यूरोग्लियल सेल। सुनेगा ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं। न्यूरॉन्स के पास लीस्ट रीजनरेशन पावर होता है, लीस्ट रीजनरेशन पावर होता है। और मैं आपको बताऊं, ये सेल डिवीजन शो नहीं कर सकता। सुनेगा ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं, सेल डिवीजन ये शो नहीं कर सकता, लेकिन ये रिपेयरिंग शो कर सकता है, लेकिन ये रिपेयरिंग शो कर सकता है, ठीक है, रिपेयरिंग शो कर सकता है। Neuroglia सेल के बारे में मैं बोल रहा हूं, ध्यान दीजिएगा इधर। अगर मैं इसमें ये वर्ड यूज कर दूं, इसके पास भी लीस्ट रीजनरेशन पावर, तो ये लाइन बोल देते हैं, कोई गलत नहीं है, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि इसके पास सेल डिवीजन की प्रॉपर्टी होती है, ये सेल डिवीजन कर सकता है। हाँ, Neuroglia सेल डिवीजन कर सकता है, लेकिन इसके पास रिपेयरिंग की प्रॉपर्टी नहीं है। छोटा सा सेल है, क्या रिपेयरिंग जी? ये बात कितना को पल्ले पड़ गई। दोनों तरफ मैंने लिखा है लीस्ट रीजनरेशन पावर, लेकिन दोनों जगह टर्मिनोलॉजी का अंतर है। एक जगह least regeneration power due to absence of centriole, क्योंकि वहां सेल डिवीजन नहीं होगा, लेकिन रिपेयरिंग होगा। वहां लंबा सा सेल है, कोई पार्ट टूट गया तो रिपेयर हो जाएगा।
लेकिन Neuroglia सेल ये भी लीस्ट रीजनरेशन पावर, लेकिन यहाँ सेल डिवीजन हो सकता है, सेल डिवीजन हो सकता है, लेकिन रिपेयरिंग नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? छोटा सा तो सेल है भाई, डैमेज मतलब पूरा सेल ही खत्म हो गया, तो जो बचा हुआ सेल है वो डिवीजन करके नंबर बढ़ाएगा। कितनों को पल्ले पड़ गए एक बार फिर से हाथ खड़ा कीजिए, कंफर्म कीजिए कितनों को पल्ले पड़ गए जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। तो ये बातें आप एक्सक्लूसिवली अच्छे से ध्यान रखिएगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो अपने भाषा में लिख लीजिएगा नोट्स में। दूसरी बात, मैं जो ये बात कर रहा हूँ ना बार बार, special tissue due to having excitability and conductivity, ये प्रॉपर्टी न्यूरॉन्स की है, Neuroglia की नहीं है। तो लिख लीजिए, have, have property of what? Excitability and conductivity, and conductivity. इसके पास वो दोनों प्रॉपर्टी है, लेकिन इसके पास do not have, do not have property of, do not have property of excitability and conductivity. इसके पास एक्साइटेबिलिटी और कंडक्टिविटी की प्रॉपर्टी नहीं है। अब हम बात करते हैं कि न्यूरॉन्स का फंक्शन क्या है और Neuroglia सेल का फंक्शन क्या है। एक बात बताइए, जिसके पास ये प्रॉपर्टी है कि वो स्टिमुलाई को रिसीव कर ले, उसको कंडक्ट करे, तो उसका फंक्शन क्या होगा? Generation of action potential and conduction of action potential. Action potential को नर्व इंपल्स कहते हैं, आगे बताऊंगा। तो इसका फंक्शन क्या है? Generation banana and conduction of nerve impulse. Nerve impulse को बनाना और कंडक्ट करना इसी का काम है, क्योंकि इसके पास प्रॉपर्टी है एक्साइटेबिलिटी और कंडक्टिविटी की। लेकिन मुझे बताओ, शिवानंद बताएगा, क्या एक्साइटेबिलिटी और कंडक्टिविटी प्रॉपर्टी Neuroglia सेल के पास है? जल्दी बोलो, है? साउंड फंस रहा है, माइक बंद कर लो। अतीक बताओ।
नो सर, नहीं है।
तो अगर इसके पास एक्साइटेबिलिटी और कंडक्टिविटी प्रॉपर्टी नहीं है तो क्या ये वो काम कर सकता है जो काम न्यूरॉन करेगा?
नो सर।
ये तो पक्का है कि generation of conduction nerve impulse नहीं कर सकता है, ये तो पक्का बात है।
नहीं।
तो करेगा क्या ये? ये करेगा क्या? तो सुनिए क्या करेगा ये। करेगा क्या, जो न्यूरॉन है ना उसको न्यूट्रिशन देने का काम करेगा। अरे भाई न्यूरॉन भी एक सेल है ना, उसको न्यूट्रिशन देने का काम करेगा, उसको सपोर्ट देने का काम करेगा।
सपोर्ट देगा, देखो ना बगल बगल में जुड़ा हुआ है। और और सुनो ध्यान से, सुमन क्लास के बाद लिखो मत, तुमको हम बताएँगे पढ़ाई कैसे करते हैं, ठीक है? क्लास के बाद केवल सुनो और देखो, ठीक है? क्लास के बाद लिखना नहीं है, ठीक है? न्यूट्रिशन देगा, सपोर्ट देगा, किसको? सपोर्ट टू न्यूरॉन्स। और तो और आप देख पा रहे हो दो न्यूरॉन को होल्ड करके कौन रखा है? ग्लू की तरह काम कर रहा है, फेविकॉल की तरह काम कर रहा है, कौन? ये। तो क्या करेगा? होल्ड्स न्यूरॉन। और काम बताऊँ, और काम बता रहा हूँ, प्रोटेक्शन टू न्यूरॉन, प्रोटेक्ट भी करेगा, प्रोटेक्ट्स न्यूरॉन, कई चीजों से बचाएगा, मैं आपको बताऊँगा, हार्मफुल चीजों से बताएगा, ठीक है। और माइलिन शीथ सिक्रीट करना इसी का काम है। माइलिन शीथ क्या होता है मैं बताऊँगा आज। माइलिन शीथ फॉर्मेशन, ये सारा काम होगा किसका? Neuroglia का। लेकिन नोट डाल के लिख रहा हूँ, नोट, नेवर फॉर्म, कभी नहीं बनाता, नेवर फॉर्म एक्शन पोटेंशियल और never conduct, never conduct action potential. Action potential is another name of nerve impulse, ठीक है। Neuroglia कभी भी एक्शन पोटेंशियल ना बनाती है ना कंडक्ट करती है। इसका काम केवल और केवल न्यूरॉन को एक तरीके से सपोर्ट देना है, और वो सपोर्ट कई मैनर में हो सकता है। प्रोटेक्शन, माइलिन शीथ बनाना, न्यूरॉन के लिए ही माइलिन शीथ बनाएगा, न्यूट्रिशन देना न्यूरॉन को, हार्मफुल चीजों से प्रोटेक्ट करना, न्यूरॉन न्यूरॉन को जोड़ के रखना, ये सारा काम Neuroglia का है। लेकिन ये कभी भी नर्व इंपल्स नहीं बनाएगा। काफी छोटी सी सेल होती है। अच्छा, मैं आपका न्यूरॉन के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बता दूँ। न्यूरॉन आपके बॉडी का, आपके बॉडी का, ह्यूमन बॉडी का सबसे बड़ा सेल है, largest cell in our body, मतलब हमारे बॉडी के अंदर। रिभा बताएगी, Ribha,
Yes sir.
Largest isolated cell
Ostrich का सेल होता है।
ऑस्ट्रिच का। लो एक क्वेश्चन मैंने आउट कर दिया, सेमी मेजर का, लो एक क्वेश्चन आउट कर दिया। देखते हैं तुम पाँच दिन याद रख पाते हो कि नहीं रख पाते हो। पहला ही क्वेश्चन यही है। सेमी मेजर का पेपर बन गया, ठीक है, सेमी मेजर टेस्ट का पेपर बन गया है। फुल्ली नीट पैटर्न है, फुल्ली नीट पैटर्न, जैसे नीट में सवाल आते हैं वैसे ही है, ना टफ ना भारी, जो अभी नीट में चल रहा है ट्रेंड, मतलब कि डायरेक्टली फ्रॉम एनसीईआरटी, वही सारा क्वेश्चन सेट किया है, फुल्ली नीट पैटर्न है, ठीक है। हाँ, तो मैं ये पूछ रहा था कि अगर आपसे पूछे ह्यूमन बॉडी के अंदर सबसे बड़ा सेल कौन है, न्यूरॉन्स, तब भी बताया था, याद करो सेल में।
बहुत लंबे सेल होते हैं, बहुत लार्जेस्ट सेल होते हैं, ठीक है, अदर सेल के तुलना में। तो ये ये एक फैक्ट है न्यूरॉन के बारे में, वो भी याद रखना है। बाकी न्यूरॉन्स और Neuroglia दोनों ही नर्वस टिश्यू है, लेकिन दोनों में काफी डिफरेंसेस है। मैं एक बार फिर से बता दूं वो डिफरेंसेस क्या है। स्क्रीनशॉट लीजिए आप जल्दी से, पहले जल्दी स्क्रीनशॉट। चलिए, पहला अंतर, न्यूरॉन बड़े होते हैं, Neuroglia छोटे होते हैं। न्यूरॉन नंबर में कम होते हैं, नंबर में ज्यादा होते हैं। इसके पास भी लिस्ट रीजनरेशन पावर है और इसके पास भी लिस्ट रीजनरेशन पावर है, लेकिन इसके पास सेल डिवीजन की प्रॉपर्टी नहीं है due to absence of centriole, और इसके पास सेल डिवीजन की प्रॉपर्टी है। यहाँ रिपेयरिंग पॉसिबल पॉसिबल है और यहाँ रिपेयरिंग पॉसिबल नहीं है। ये छोटे से सेल है, क्या रिपेयरिंग होगा, टूट गया, मर गया, मर गया, नया बना दिया, नया डिवीजन करके बना लेंगे, ठीक है। Have property of excitability, do not have property of excitability and conductivity. क्योंकि ये प्रॉपर्टी है तो इसका काम है generation and conduction of nerve impulse, that is action potential, और इसका काम वो नहीं हो सकता जो इसका काम है, इसलिए वो नहीं हो सकता। तो क्या काम है इसका? Nutrition, support to neuron, holds neuron, protects neuron, myelin sheath formation etcetera. ठीक है, हम कई टाइप के Neuroglia सेल पढ़ेंगे आज। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, ये हमारे बॉडी का लार्जेस्ट सेल है। कितनों के अंतर समझ में याद करा के दे जल्दी से। चलो अब एक सपोज वाला क्वेश्चन कराते हैं आपसे, ठीक है। हालांकि ये प्रैक्टिकली भी होता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन एक क्वेश्चन सपोज वाला, ठीक है। सपोज आप कल हाईवे पे जा रहे थे, आप चाह रहे थे फोर व्हीलर से, ठीक है, आपका खुद का तो होगा नहीं, भाड़े पे लिया होगा आपने, ठीक है। आप जा रहे थे फोर व्हीलर से, रमन सर जा रहे थे अपनी बाइक से, फोर व्हीलर पे जा रहे थे। आपको, आपसे रमन सर का पुराना दुश्मनी था, बहुत क्लास में डांटता है, डांटता है, आज तो इसको फोर व्हीलर पे उड़ा देंगे। आप गए पीछे से और बाइक में ठोक दिए बदला लेने के लिए। मास्टर गिरा जमीन पर, सर में लगा चोट, दूसरे लोगों ने हॉस्पिटल में भर्ती कराया। डॉक्टर ने बोला ब्रेन का कुछ पार्ट मर गया, ब्रेन का कुछ पार्ट मर गया है और ये दोबारा नहीं आ सकता। बताइए वो न्यूरॉन होगा कि Neuroglia होगा? सभी लोग जवाब दीजिए अपना अपना। वो न्यूरॉन होगा कि Neuroglia होगा? डॉक्टर ने बोला ब्रेन का कुछ पार्ट मर गया है, वो दोबारा नहीं आ सकता है, वो दोबारा नहीं आ सकता है। डॉक्टर ने किसके बारे में बात किया, न्यूरॉन या Neuroglia? सभी का जवाब सही है, Neuroglia. इसी सवाल को आगे बढ़ाते हैं। रमन सर के पीछे बहुत सारे बच्चों की दुआएं भी है, किसी की बददुआएं हैं तो बहुत सारे की दुआएं भी है। दुआएं लगी, महीने दिन बाद रमन सर फिर से ठीक हो गए और क्लासेस स्टार्ट कर दिए। रमन सर का कुछ पोर्शन ब्रेन का धस गया था, कुछ पार्ट टिश्यू मर गए थे, डॉक्टर ने ऑपरेशन करके निकाल दिया, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद वो जगह भर गया। वो जगह खाली नहीं रहा, भर गया। वो जगह किस चीजों से भरा होगा, न्यूरॉन या Neuroglia? न्यूरॉन या Neuroglia? वो जगह किस चीज से भरा होगा, न्यूरॉन या Neuroglia?
ये न्यूरोब्लास्टोमा कौन बोल रहा है? भाटा शिवानंद नसेड़ी। न्यूरोब्लास्टोमा क्या होता है बे? मैंने कब बताया न्यूरोब्लास्टोमा? ये न्यूरोब्लास्टोमा में घुसा पड़ा है, अब लिख रहा है Neuroglia. हाँ, तो मेरे उस जगह को Neuroglia ने भर लिया। इसका मतलब अब आप सोच रहे होगे सर तो बॉडी में जितना न्यूरॉन है जीवन भर उतना ही रहेगा। यस। तो बोलोगे सर ये न्यूरॉन आए कहाँ से? तो जब पढ़ाऊँगा मैं आपको ह्यूमन रिप्रोडक्शन, तब मैं आपको एक बात बताऊँगा। जब आप माँ के पेट में थे, माँ के पेट में नहीं थे, माँ की यूट्रस में थे, बायोलॉजिकली सही बोलिए, माँ के पेट में आप कभी नहीं थे, ना होंगे, माँ की यूट्रस में थे, ठीक है। जब आप माँ की यूट्रस में थे तब दुनिया आपको फिटस के नाम से जानती थी। उससे पहले आप एम्ब्रियो थे। तो जब आप एम्ब्रियो से फिटस बनने की कोशिश कर रहे थे तो उस दौरान एम्ब्रियोजेनेसिस चल रहा था, ऑर्गेनोजेनेसिस, आपके डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन बन रहे थे। उस टाइम तीन टाइप के टिश्यू होते हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। तो एक्टोडर्म से बनता है नर्वस टिश्यू, और उस टाइम न्यूरॉन्स भी बना था, Neuroglia सेल भी बना था, लेकिन न्यूरॉन जितने बनने थे उसी टाइम बन गया। बाद में उसका इलोंगेशन होगा, साइज बढ़ेगा, नंबर नहीं बढ़ेगा बर्थ के बाद। बर्थ के पहले जितना न्यूरॉन का नंबर बनाना है बढ़ा लीजिए एक्टोडर्मल सेल से डिवीजन करके, क्योंकि उसके पास प्रॉपर्टी ऑफ डिवीजन है। तो जितना भी न्यूरॉन्स बनाना था एक्टोडर्मल सेल से बन गए। इसलिए बोलते हैं कि neurons are ectodermal in origin, क्योंकि एक्टोडर्मल टिश्यू से बने हैं, एक्टोडर्मल जो जर्म लेयर है उससे बना है एम्ब्रियोनिक कंडीशन में। तो जितने न्यूरॉन बनने थे बन गए। सपोज that मैंने 2 मिलियन न्यूरॉन लेके आया इस दुनिया में, पहले एक्सीडेंट में मेरा अप्रोक्सीमेटली 1 लाख न्यूरॉन चला गया, चला गया, चला गया, नहीं आएगा, क्योंकि न्यूरॉन्स के पास प्रॉपर्टी ऑफ डिवीजन नहीं है कि जो बचा हुआ न्यूरॉन है वो डिवाइड करके बना ले, ऐसा नहीं। हाँ, Neuroglia सेल उस जगह को भर लेगा, क्योंकि जहाँ न्यूरॉन है वहीं पे तो Neuroglia भी है, तो कुछ Neuroglia भी मरे, लेकिन जो बचे हैं वो क्या किया, उसको भर दिया डिवीजन करके। फिर दोबारा रमन सर तो लीडर है, फिर दोबारा से हाईवे पे जा रहे थे, फिर आपने देखा, फिर दुश्मनी का बदला निकालना स्टार्ट। क्लास में बहुत डांटते, इस बार ज्योति ड्राइव कर रही थी, बोली आज तो मास्टर को फिनिश कर देंगे, ना रहेगा बांस और ना बजेगा बांसुरी। बहुत डांटता है क्लास। आगे से आके ठोकी इस बार सामने से, फिर रमन सर गिरे। इस बार फिर ब्रेन का कुछ टिश्यू मरा, हॉस्पिटल ले गया डॉक्टर, मतलब लोगों ने, डॉक्टर ने बोला सॉरी। जब डॉक्टर सॉरी बोल दें तो समझ लीजिए सिचुएशन आपके कंट्रोल में नहीं है, मतलब रमन सर नहीं रहे। अब रमन सर नहीं रहे, ऐसा क्या हो गया भाई? क्योंकि पिछली बार जो एक्सीडेंट हुआ था, पिछली बार धक्का मारा था अभिषेक ने, और रमन सर गिरे तो जरूर थे लेकिन मरे नहीं, क्योंकि उसका कुछ ही न्यूरॉन मरा था। इसका मतलब वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं होगा न्यूरॉन का, जो जो जिस जगह का ब्रेन का पार्ट मरा हो। लेकिन इस बार ऐसी जगह का न्यूरॉन मर गया ब्रेन का, जो मेन सेंटर था ब्रेन का, वो मर गया, और वो न्यूरॉन था, डिवाइड कर भी नहीं सकते, और डॉक्टर उसका, उसका ट्रीटमेंट भी नहीं है डॉक्टर के पास। इस बार रमन सर चले गए।
और अब न्यूरॉन का, अब Neuroglia भी क्या करेगा, बॉडी का मेटाबॉलिज्म ही रुक गया, पूरा बॉडी मर गया, डेड हो गया वो। तो कुल मिला के आपको ऐसा क्वेश्चन सपोज वाला बनाया जा सकता है। पहले एक्सीडेंट में मरे, दूसरे एक्सीडेंट में मरे, फलना ढिकना ये वो, बोलेगा कि इस बार रमन सर दूसरी एक्सीडेंट में फिर से बच गए, और डॉक्टर बोलेंगे कि शायद इस पर्सन को पहले भी चोट लगी है और जहाँ पहले चोट लगी थी उसी जगह पर दोबारा चोट लगी है। इसका मतलब उसी जगह का न्यूरॉन फिर से मरा है, लेकिन इस बार नंबर और घटेगा, लेकिन फिर भी रमन सर जिंदा रह गए, मतलब इंपॉर्टेंट पार्ट का जो ब्रेन का इंपॉर्टेंट पार्ट है वहाँ का न्यूरॉन नहीं मरा, मरा है। तो इस सब टाइप के सपोज वाले क्वेश्चन बन सकते हैं। अगर आप चाहो तो अपने लैंग्वेज में लिख सकते हो नोट्स में, अदरवाइज जरूरी नहीं है। कंसेप्ट ये है, आप बाय बर्थ जितना नंबर ऑफ न्यूरॉन लेके आए, मिलियंस ऑफ न्यूरॉन होते हैं, बाय बर्थ आप जितना न्यूरॉन लेके आए, neuron throughout the life उतना ही रहेगा, घट सकता है, बढ़ेगा कभी नहीं। Neuroglia डिवीजन कर सकता है एज पर रिक्वायरमेंट। जब रिपेयरिंग कराना होगा, रिपेयरिंग नहीं, जब वहाँ पे हीलिंग करना होगा तो वहाँ पे Neuroglia आएगी। अब बात करते हैं, सर आपने कहा कि न्यूरॉन्स में प्रॉपर्टी ऑफ रीजनरेशन होती है ड्यू टू रिपेयरिंग। हाँ बता रहा हूँ, मान लो रमन सर का एक्सीडेंट हुआ और किसी पर्टिकुलर पर्टिकुलर न्यूरॉन का एक्सॉन वाला पार्ट, एक्सॉन वाला पार्ट क्या हुआ, डैमेज हो गया। एक्सॉन वाला पार्ट क्या हो गया, डैमेज हो गया। क्या हो गया, एक्सॉन वाला पार्ट क्या हो गया, डैमेज हो गया। देखो डैमेज होता हुआ दिख रहा होगा, एक्सॉन वाला पार्ट डैमेज हो गया, लेकिन साइटोन जिंदा है। हेलो हेलो, साइटोन जिंदा है। और मैं बता दूँ, इस न्यूक्लियस मतलब इस सेल का न्यूक्लियस यहाँ है, मेन कंट्रोल तो अभी जिंदा है, तो इस न्यूक्लियस के प्रेजेंस में ये जो जो भी पार्ट से बना हुआ था ये एक्सॉन दोबारा बन जाएगा। न्यूक्लियस जिंदा है ना अभी, सेल मरा नहीं है, दोबारा बन जाएगा। इसको बोलते हैं रिपेयरिंग। रिपेयरिंग के थ्रू रीजनरेशन हो जाता है, टाइम लगेगा लेकिन हो जाता है। तो अगर क्वेश्चन दिया गया रमन सर का एक्सीडेंट हुआ, कुछ न्यूरॉन तो डायरेक्टली चले गए, लेकिन कुछ न्यूरॉन ऐसे थे जिसका केवल एक्सॉन वाला पार्ट डैमेज हुआ था, तो क्या वो न्यूरॉन अपने आप को दोबारा रीजनरेट कर सकता है? जवाब है यस। लेकिन अगर ऐसा बोल दिया जाए रमन सर का एक्सीडेंट हुआ, कुछ न्यूरॉन तो टपक गए और कुछ न्यूरॉन के केवल साइटोन वाले पार्ट में डैमेज आया, क्या बोला, केवल साइटोन वाले पार्ट में डैमेज आया, एक्सॉन वाले पार्ट में डैमेज नहीं आया, आपको क्या लगता है इसका रिपेयरिंग हो जाएगा? जिनको लगता है रिपेयरिंग हो जाएगा वो हाथ खड़ा कीजिए। साइटोन वाले पार्ट डैमेज हो गए लेकिन एक्सॉन वाला पार्ट में कुछ नहीं हुआ, आपको क्या लगता है रिपेयरिंग हो जाएगा? जिनको लगता है रिपेयरिंग हो जाएगा वो हाथ खड़ा कीजिए।
रिपेयरिंग नहीं हो पाएगा। अरे भाई साहब, मैं आपको बताऊं, सेल का मेन कंट्रोल किसके पास होता है? न्यूक्लियस के पास। और इस बार चोट लगी है साइटोन में, और साइटोन में न्यूक्लियस वो भी डिस्ट्रॉय हो गया, और वो डिस्ट्रॉय हुआ तो अब ये एक्सॉन रह के भी कुछ नहीं करेगा, ये भी वहां पे कचरा बन जाएगा। और बताऊं, ये तो जितने भी न्यूरॉन्स मरे ना, इन सभी कचरे को खाने का काम Neuroglia का है। एक स्पेशल टाइप का सेल है, मान लो मैंने ग्रीन कलर का बनाया है ना, स्पेशल टाइप का Neuroglia सेल है जो यहाँ पे मरे हुए सेल्स को खा लेगा और कचरा को बाहर निकलवा देगा। कुल मिला के आप इतना बात जान लो कि न्यूरॉन्स होते हैं, एक बार अगर मर गए तो दोबारा बनेंगे नहीं। हाँ, डैमेज हुआ है एक्सोन पार्ट तो दोबारा बन जाएगा, लेकिन साइटोन पार्ट डैमेज हुआ है तो दोबारा नहीं बनेगा। अब आप सोचोगे सर ऐसे में तो जब जब चोट लगेगा न्यूरॉन्स में, Neuroglia में, तो Neuroglia तो बन जाएगा। तो न्यूरॉन्स में जब जब चोट लगेगा सर तब तक तो डैमेज हो जाएगा। सर आज से घर से बाहर निकलबे नहीं करेंगे सर, न्यूरॉन में कभी भी डैमेज हो सकता है सर, घर से बाहर निकलेंगे डैमेज हो गया तो जिंदा तो नहीं रहेंगे फिर। जितना फिक्र आपको है ना उससे ज्यादा फिक्र प्रकृति को है। अरे आप इस प्रकृति का पार्ट हो और उसको पता है, जिसने इस दुनिया को बनाया है ना उसको पता है कि इसको जो न्यूरॉन दे रहे हैं वो दोबारा नहीं बन सकता है, इसलिए उसने हर उस जगह को हड्डियों से घेर दिया जहां न्यूरॉन को चोट लगने की संभावना है। हर उस जगह को हड्डियों से घेर दिया जहां न्यूरॉन को चोट लगने की संभावना है, और ऊपर वाले ने हड्डियों को बड़ा ही हार्ड और मजबूत बनाया। देख लो, इस पूरे ब्रेन के अंदर न्यूरॉन ही न्यूरॉन है, स्पाइनल कॉर्ड में न्यूरॉन ही न्यूरॉन है। स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट कर रहा है वर्टिब्रल कॉलम और ब्रेन को प्रोटेक्ट कर रहा है क्रेनियम, जो पढ़ेंगे हम स्केलेटल सिस्टम में। ये सब क्या है? हड्डी है, बोन है, बड़ा ही हार्ड है, बड़ा ही टफ है, और ये हमारे नर्वस सिस्टम को प्रोटेक्ट कर रहा है। और खास करके कौन से nervous system? Central nervous system, क्योंकि वही तो मेन पार्ट है नर्वस सिस्टम का। हाँ, कई जगह पीएनएस को भी प्रोटेक्शन दिया जा रहा है हड्डियों से। अगर हड्डियों से नहीं दिया, नहीं दिया जा रहा है तो वहां पर आसपास मसल फसल पैक कर दे रहे हैं। कुल मिला के ऊपर वाले ने कभी ऐसा नहीं किया कि न्यूरॉन्स को इन्वायरमेंट के टच में छोड़ दें, तब तो जब जब भी चोट लगेगा तब तब न्यूरॉन मरेगा, आप जल्दी टपक लेंगे, ऐसा नहीं। तब तो आप जब जब तब आप सोचोगे सर एक बात बताइए, ये जो हड्डियां हैं हमारी, ये जो हड्डियां हैं हमारी, ये जो हड्डियां हैं हमारी, ये हड्डियां भी तो हार्ड है। तो जब जब हम लोग डांस करते हैं चार बोतल बोत का, तब तक तो मेरा मुर्की हिलता है, तो अंदर में जो ये ब्रेन वाला पार्ट है हड्डी से टकराता होगा सर, हैं टकराता होगा ना। वो डांस करते हैं ना, बचपन का प्यार मेरा चला आजकल वो वाला डांस कर रहा है छोटा छोटा बच्चा सब, तब तो सर स्पाइनल कॉर्ड ऐसे ऐसे करते रहता है, और स्पाइनल कॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम में थोड़ा सा भी टच लगेगा तो मरा वहां का न्यूरॉन, चोट लग जाएगा सर उसको। ऐसा नहीं, हड्डियों और न्यूरॉन्स के बीच में गद्दा लगाया गया, गद्दा, कुशन, बताऊँगा आगे मैं आपको, कुशन लगाया गया। हड्डी आपको अंदर इंजरी जाने से बचा रहा है और वो गद्दा उस न्यूरॉन्स को हड्डी से चोट लगने से बचा रहा है। वो गद्दा क्या आगे आपको मैं बताऊँगा। तो ऐसा बिल्कुल ना सोचें कि भगवान ने आपको हड्डी लगा के दे दिया तो अब आप डांस नहीं कर सकते, अब आप उछल कूद नहीं सकते, ऐसा नहीं। खूब उछलो कूदो, कुछ नहीं होगा। तो फिर बोलोगे सर जब इतना सब कुछ भगवान ने दिया ही, क्या जरूरत है हेलमेट पहनने का सर? कितना बढ़िया तो बाइक लिए आर वन फाइव, कितना बढ़िया चलाएँगे, हीरो बनेंगे, चश्मा पहनेंगे सर, कितना बढ़िया मस्त चलाएँगे, फालतू में हेलमेट वेलमेट पहनने बोल देते हैं, बालों एकदम खराब हो जाता है, कौन कंघी लेके चलेगा बार बार। तो सुनिए, तो फिर तो आप तो कई सारे डेथ देखे ही होंगे, है ना। हमारे जान पहचान में तीन डेथ ऐसा है जो हमारे परिवार का और हमारे दोस्तों का डेथ हुआ है, और बाइक एक्सीडेंट हुआ और स्पॉट डेथ हुआ है। एक पिछले होली, इस बार होली में भी हुआ भाई का। और ये तीनों मेरे संपर्क में जो भी लोग मरे हैं बाइक एक्सीडेंट में, तीनों को ब्रेन में चोट लगने से डेथ हुआ है। और मैंने तीनों को प्लॉट पे जाके देखा है, या अगर प्लॉट पे नहीं भी देखा है तो फोटो में जो देखा मैंने यही देखा कि अगर ये हेलमेट पहना रहता तो ये जिंदा तो जरूर रहता। अब बोलो क्यों? अरे भाई जब चोट लगा तो क्या आपको भगवान ने ये हड्डी क्या दिया कि दुनिया में हर इंजरी को सह लेगा? अरे भाई हड्डी का एक लिमिटेशन है ना, वो भी टूट जाएगा। एक प्रिय दोस्त था हमारा, वो उसका डेथ हुआ था, सीधे जाके पोल में ठोका, फट गया यहाँ से डायरेक्ट, अंदर का पार्ट गया, मरा, स्पॉट डेथ। भाई मरा होली में, उसका भी वही सेम कहानी है, फट गया यहाँ से, उसका यहाँ से फटा था, यहाँ से ये आंख फांक फूट गया और अंडर का पार्ट मर गया। तो क्या भाई पूरा पैक तो कर दिया ऊपर वाले ने, ऊपर वाले ने थोड़ी ना बोला कि तुम जाकर कहीं भी जाके ठोक दो जाके, हैं कौन सी है, लोहा है, लोहा टूट जाता है एक दिन। अरे भैया ये बोन है, कैल्शियम का बना हुआ है, थोड़ा सा हार्ड है और क्या, नॉर्मली इंजरी लगेगा तो उससे बच जाइएगा। नाना पाटेकर वाला मूवी देखो, याद है, इधर मत मार इधर छोटा ब्रेन है, याद आया मूवी कलम वाली भाई? अरे मूवी का नाम किसी को याद आ रहा है तो बोलो, कलम वाली भाई, उसमें तो रहती है, उसका जो मुंशी रहता है उसको बोलता है इधर मत, मत मार, इधर छोटा मगज है, छोटा दिमाग है, क्योंकि इधर सेरिबेलम है, यहाँ सेरिब्रम है, इधर बोलता है बड़ा दिमाग, इधर छोटा दिमाग, बताऊँगा आगे मैं भी आपको बताऊँगा। तो कहते हैं ना स्कूल में भी टीचरों को ब्रेन में मत मारिएगा, कहीं भी मार लीजिएगा, ब्रेन में मत मारिएगा, कि नहीं कहते, ब्रेन में मत मारिएगा, कहीं भी मार लीजिएगा, हाथ में मारिएगा, ब्रेन में मत मारिएगा। यहाँ चोट वाट लग गया ना तो हड्डी भाई एक लिमिटेशन में सहेगा, उसके बाद तो टूट सकता है, उसका टूटने के बाद इंजरी अंदर जाएगा, न्यूरॉन मर गया तो खेला खत्म, इंपॉर्टेंट न्यूरॉन मरा तो बस सोफड़ा साफ है। कुल मिलाकर मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ, कितने बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं आपको मेडिकल लेवल का बातें बता दिया कि न्यूरॉन्स और Neuroglia में अंतर है। Neuroglia रिपेयर हो सकता है, मतलब कि नंबर बढ़ा सकता है लेकिन रिपेयर नहीं हो सकता।
न्यूरॉन्स नंबर नहीं बढ़ा सकता, रिपेयर हो सकता है। रिपेयर भी तभी होगा जब साइटोन पार्ट ज़िंदा रहे, बस ये बात। ये है साइटोन वाला पार्ट। अब मैं अभी आपको बताऊँगा, ये है साइटोन वाला पार्ट और ये है एक्सोन वाला पार्ट, ठीक है। तो अगर साइटोन पार्ट मर गया तो एक्सोन रह के भी कुछ नहीं करेगा। हाँ, एक्सोन खत्म हुआ है तो साइटोन उसको रिपेयर कर लेगा। तो कुल मिला के ये था आपका न्यूरॉन्स और न्यूरोग्लियल सेल, यही आपका नर्वस टिश्यू। यहाँ तक अगर किसी को कोई भी डाउट हो, जेन्युइन डाउट, फर्जी डाउट नहीं, जेन्युइन डाउट अगर किसी को हो तो मैं एक एक करके पूछ लेता हूँ, बाकी बढ़ते हैं आगे जल्दी से। Abhishek, any doubt?
No sir.
Atiq,
No sir.
Harsh,
No sir.
Jyoti,
No sir.
Naveen,
No sir.
Riva,
No sir.
Shivanand,
Yes sir.
हाँ बोलो। फर्जी डाउट मत पूछना,
Neuroglia में सर सेंट्रोमियर होता है।
फिर से बोलो, फिर से बोलो।
Neuroglia में सर सेंट्रोमियर होता है सर। सेंट्रियोल
सेंट्रोमियर पूछ रहा है,
सेंट्रियोल सर।
सेंट्रियोल, हाँ होता है, तभी तो वो सेल डिवीजन कर रहा है, हाँ होता है, होता है। अब बोलोगे सर यहाँ पे आप ये ऐसे करके लिख दिए तो ये बातें, ये बातें इसके लिए है। Neuroglia में होता है सेंट्रोल, तभी तो वो डिवीजन कर रहा है जी। हम्म, और कोई डाउट?
एक प्रॉपर्टी तो सर ये भी
चैट में लिखो, चैट में लिखो तुम, जब तक जल्दी से मैं सुमन से पूछ रहा हूँ, तुम्हारा आवाज नहीं आ रहा। Suman, any doubt?
Sir property बता दीजिए दोनों का।
दोनों का प्रॉपर्टी क्या है? यही है प्रॉपर्टी, जितना बात बताएँ प्रॉपर्टी ये तो है कि इसके पास रीजनरेशन पावर कम होता है ड्यू टू दिस रीजन कि सेंट्रियोल नहीं होता है। और प्रॉपर्टी में ही बोलोगे आप एक्साइटेबिलिटी और कंडक्टिविटी, अरे स्पेशली अगर प्रॉपर्टी पूछे तो एक्साइटेबिलिटी कंडक्टिविटी, ये मैंने पहली क्लास में बताया था। एक्साइटेबिलिटी का मतलब होता है मैंने कोई स्टिमुलस दिया तो उसको न्यूरॉन ने रिसीव किया और उस स्टिमुलस को अगले न्यूरॉन के पास भेजा, उसने अगले को भेजा, उसने अगले को भेजा, फाइनली वो पहुँच गया ब्रेन के पास। दिस इज कंडक्टिविटी. तो एक्साइटेबिलिटी कंडक्टिविटी इसी दौरान बनता है करंट, बताएँगे आगे कैसे बनता है। तो वो करंट ये प्रॉपर्टी रहेगा तभी बनेगा, तो वो इसके पास है तो ये करंट बना रहा है, उसी करंट का नाम एक्शन पोटेंशियल या नर्व इंपल्स। इसके पास वो प्रॉपर्टी नहीं है तो नहीं बना रहा है। आप बोलो समझ में आया?
यस।
हाँ शिवानंद चैट में नहीं लिखा है लड़का, अगर डाउट है तुम्हारा आवाज नहीं आता है।
यस सर नहीं है।
हाँ बोलो, हो गया क्लियर? चलिए मिलते हैं अगले मीटिंग में, और हम अगले मीटिंग में चर्चा करेंगे डिटेल स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन।
यस।
इसको जल्दी जल्दी से देख लीजिए तब तक।